हेलो फ्रेंड, आज मैं आप लोगों को बताऊँगी कि घर में खूबसूरत Kalanchoe फूल को कैसे उगाएँ। तो ये मेरा Kalanchoe फूल है, ठीक है। ये मेरा पिछले साल दिसंबर में खिला, दिसंबर से लेके फरवरी एंड तक खिला और काफ़ी खूबसूरत है ये। इसके बाद खिलने के बाद अभी मई के महीना में ये इस तरह से मरने लगता है। तो ये फूल मई के महीना में, जून के जुलाई में ये फूल बेकार हो जाता है। फिर इस जू, इस फूल को हमें ट्रांसफ़र करना रहता है अगला दिसंबर, मतलब आने वाला दिसंबर इस साल खिलने के लिए। तो इसके लिए क्या करेंगे कि देखिए ये फूल जब खिल गया तो इसके बाद ये पेड़ पुराना हो जाता है। पुराना हो जाने के बाद ये फूल इस तरह से देखिए ये डाल मरने लगता है और मर के गिरने लग जाता है। तो गिर जाता है ये डाल इस तरह से। तो इसको हम लोग क्या करेंगे, इसको हम लोग कैंची से यहाँ काट के हटा देंगे, निकाल देंगे कैंची से, ऐसे काट देंगे। इसके बाद ये आप देख रहे हैं, इस फूल को हम लोग को दूसरा गमला में लगा देना है, क्योंकि ये ऐसे भी ये यहाँ पे गिर के मर जाएगा। और इसके बाद ये इसका जो मेन ब्रांच है, पेड़ है, उससे पौधा है, उससे कुछ निकलेगा, कुछ छोटा छोटा निकल निकलेगा और नहीं भी निकल सकता है। लेकिन हमें जो इस तरह से ये मर रहा है, देखिए यहाँ भी आप देखिए ये डाली इस तरह से मर रहा है। तो इसको मुझे इस साल ये इसमें से और अच्छा फूल उगने के लिए इसको यहाँ से काट के हमें हटाना है और अलग गमला में हम लोगों को लगाना है ट्रांसफ़र करके। तो इसके बाद ये फिर से बहुत सुंदर खिलेगा ये। इसको मैंने हटा के इधर रख दिया और यहाँ पे देखिए ये भी मर गया है Kalanchoe, यहाँ से मैंने इसको भी हटा दिया काट के, ये मर जाता है क्योंकि ये बहुत डेलिकेट होता है ये पौधा। ऐसे एक बार खिलने के बाद ये पेड़ पूरा मरने लगता है। तो इससे हमें घबराना नहीं है, ऐसे इसको हटा के ऐसे काट काट के यहाँ हमें एक जगह रखना है। फिर मैं इसको अलग गमला में इसको मैं लगाऊँगी और ये फिर इस दिसंबर को फिर ये बहुत बेहतरीन फूल हमें देगा। तो ये मैं आपको बता रही हूँ कि Kalanchoe फूल को घर में कैसे उगाएं, क्योंकि एक बार फूल खिलने के बाद ये फूल बिल्कुल भी मर जाता है इस तरह से, ठीक है। लेकिन ये जितना दिन खिला रहता है दो महीना, काफ़ी खूबसूरत लगता है। तो ये मैंने अलग गमला लिया और ये मैंने लिया ब्रांच को तोड़ करके यहाँ रखा, ठीक है। और ये मैंने अलग गमला लिया और इस गमले में मैंने इसमें रखा है गोबर और कुछ नया मिट्टी कहीं से ला करके, रेड कलर का नया मिट्टी और गोबर को रख कर, गोबर को मिला करके मैंने छोड़ दिया था, सूखा गोबर को। इसके बाद ये गोबर ये कुछ दिन में, एक सप्ताह या दस दिन में ये मिक्स हो जाता है, गोबर और मिट्टी। गोबर और मिट्टी मिक्स हो जाने के बाद ये मैंने लाया है गमला में अलग मिट्टी और गोबर है इसमें, इसको मैंने ऐसे कर मिला लिया है काफ़ी, ठीक है। और इसमें हल्का पानी डाला है। इसके बाद इसको ऐसे मिक्स करके ऐसे इसको सॉफ्ट कर देना है, इस मिट्टी को ऐसे मिला देना है इसको। ऐसे मैं मिला रही हूँ, इसको अच्छा से मिला दिया मैंने।
ये मेरा मिट्टी बनके तैयार हो गया है। नया गमला, दूसरा गमला में मिट्टी और गोबर मिक्स करके मैंने डाल दिया है, ये तैयार हो गया है। सूखा गोबर, याद रखिए, कच्चा गोबर नहीं डालना है हमें, सूखा गोबर डालना है। सूखा गोबर और मिट्टी को 10 दिन के लिए मैंने भिंगा दिया तो ये मिक्स हो गया ऐसे। इसके बाद ये Kalanchoe का जो मेरा पौधा मेरा बर्बाद हो रहा है, इधर से ये भी देखिए, देखिए ये मर रहा है, आप अच्छे से देख सकते हैं। ये भी मैंने हटा दिया, देखिए मर रहा है, इसको मैंने कैंची से यहाँ मैं काट दूँगी यहाँ पे। इसके बाद इसको मैं, अब मैं इसको इस नए वाले दूसरे गमले में मैं इसको लगाऊँगी और ये बेहतरीन Kalanchoe मेरा फिर इस साल खिलेगा, बेहतरीन Kalanchoe फूल खिलेगा। ये पिंक कलर का है, चार कलर में आता है, लाइट पिंक, डार्क पिंक, एक पर्पल आता है और एक रेड आता है। चार कलर का मेरे पास भी है, चार कलर का जो दिसंबर में खिलता है। तो ये मेरा दूसरा गमला में मिट्टी तैयार हो गया, ये मिट्टी मेरा तैयार हो गया। अब इसमें मैं Kalanchoe जो यहाँ से पौधा जो मर रहा था उसको मैंने डाली ले करके अच्छा से कैंची से काट दिया। अब उसको मैं इसमें लगाऊंगी। तो ये मेरा चार डाली मैंने काट काट लिया है क्योंकि यहाँ से मर रहा था तो मैंने काट के अब इसको मैं दूसरा मिट्टी में, फ्रेश मिट्टी में ऐसे करके लगाऊंगी। ऐसे ऐसे डाल दिया मैंने ये, और एक डाली यहाँ डाल दिया मैंने। याद रखिए जब भी Kalanchoe आपका खिलेगा तो इसके बाद खिलने के बाद वो पुराना डाल हमेशा ऐसे ही बर्बाद होता है। उसके बाद पुराना डाल को ले करके दूसरा, दूसरे गमले में मिट्टी और गोबर मिला करके ऐसे लगा देना है। दूसरा गोबर, दूसरा गमला में मैंने लगा दिया ये। इसके बाद ये मेरा बहुत ही बेहतरीन फिर इस साल यहाँ से Kalanchoe मेरा खिलेगा, बहुत बेहतरीन Kalanchoe फूल मेरा खिल जाएगा ये। और मैं अपने घर में ही फूल लगा के उस फूल के पास टिकटॉक का वीडियो बनाती हूँ, शूटिंग करती हूँ, मुझे बहुत मज़ा आता है। और मैं अपने घर में ही मुझे शूटिंग स्पॉट मिल जाता है। और मैं भी अगला दूसरा वीडियो में मैं दिखाऊंगी वो जहाँ जहाँ फूल सब, जहाँ जहाँ मैं शूटिंग करती हूँ, वो सारा फूल मैं घर का दिखाऊंगी जो मैंने खुद से लगाए हैं और उगाए हैं। और ये दिसंबर में देखिएगा ये ये गमला में इतना बेहतरीन फूल मेरा Kalanchoe का खिलेगा कि आप आश्चर्य करेंगे। तो ये आपको मैंने बताया Kalanchoe लगाने का तरीका, आपको कहीं नहीं मिलेगा। Thank you.